मेरा नाम प्रिया है। मेरी उम्र सिर्फ सोलह साल है। घर के हालात अच्छे नहीं थे, इसीलिए काम करने के लिए लोगों के घरों में जाना पड़ता था। दोस्तों, उससे पहले अगर आप नए हो तो वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। फिर मैं बहुत अच्छे घर में काम करने लगी, जिसकी मालकिन का नाम सोनिया था। वह बहुत ही अच्छी औरत थी और उनका घर बहुत ही बड़ा और खूबसूरत था। मुझे ऐसे घर बहुत पसंद थे जो काफ़ी पुराने तरीके से बने हुए होते थे। मैं वहाँ कम करती थी। इनका एक बेटा भी था जो आते जाते मुझ में पर नज़र रखना था। आज तक उसने ना तो मुझे कोई बात की थी और ना ही कोई गलत हरकत करने की कोशिश करी थी, लेकिन उसकी नज़रों से मैं परेशान हो गई थी। फिर एक दिन मेरी मालकिन ने मुझे कहा कि वह मुझे अपने घर की बहू बनाना चाहती हैं। मेरे लिए यह बात बड़ी हैरत की थी, क्योंकि मैं तो उनके घर की एक मामूली सी नौकरानी थी और मैं खुद उसे घर की मालकिन बनाने जा रही थी। मैंने फ़ौरन ही हाँ का दिया और उनके बेटे से शादी कर ली। शादी के बाद उसने मुझे बताया कि वह उसे बहुत मोहब्बत करता है, इसीलिए मुझे देखा करता था और इसने अपनी माँ से कहा कि वह मुझे शादी करना चाहता है। लेकिन फिर मेरी माँ ने, जो कि पहले मेरी मालकिन थी और अब मेरी सासू माँ बन चुकी थी, मुझे एक ऐसा काम करवाना शुरू कर जिसकी मुझे उम्मीद ही नहीं थी। वो मुझे रात को एक बजे अपने कमरे में बुला लेती। मेरे पति की हॉस्पिटल में नाइट ड्यूटी होती थी। जैसे ही सोहित काम पर जाते, मेरी सास फौरन मुझे अपने कमरे में बुला लेती। दरअसल वो मुझे अंधेरी कोठरी बनवाने का काम कर रही थी। मेरी तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि वह मुझे ऐसा काम क्यों कर रही है और इस बोर में सोहित को क्यों नहीं बताया गया। लेकिन मरता क्या ना करता, मैं उनका काम करती रहती। काम इतनी मेहनत का था कि मुझे जल्दी ही थकान होने लगती। जब मैं पूरी तरह तक जाती तो मेरी सास मेरे लिए शरबत बनाकर लाती, पर मुझे कहती कि इसे पी लो, तुम्हारी थकान खत्म हो जाएगी। मैं वह शरबत पी थी तो फौरन ही मुझे नींद आने लगती और मैं सो जाती। जब मेरी आंख खोल तो मेरे पास मेरे साथ आई और मुझे पैसे देकर कहती कि ये रख लो, ये तुम्हारी मेहनत की कमाई है, लेकिन ये बात किसी को नहीं बताना, यहाँ तक कि अपने पति सोहित को भी नहीं। धीरे धीरे मुझे शक होने लगा कि शरबत पीने के बाद मुझे नींद क्यों आने लगती है। मुझे पता ही नहीं चल पता कि मैं कब, कहाँ, कैसे सो गई। एक दिन मैंने शरबत पीने से पहले अपने मोबाइल का कैमरा ऑन कर दिया और फिर वहां पर जो हुआ वह देखकर मेरे कदमों तले ज़मीन निकाल गई, क्योंकि मेरी सास ने मेरे बेहोश होने के बाद वहां पर एक नहीं बल्कि छह में अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी और बहुत ज़्यादा हसीन थी। मेरी माँ लोगों के घर में खाना पकाती थी और मुझे भी यही करवाना चाहती थी, पर मेरे पिताजी मेरी माँ से कहते थे कि इतनी प्यार लड़की को अगर किसी के घर काम करने के लिए भेजेंगे तो हर वक्त दिल परेशान रहेगा।
लेकिन माँ का यह कहना था है कि मैं भी तो बहुत खूबसूरत थी, मैं भी तो किसी की बेटी थी। तुमने गरीबी में आकर मुझे यह काम करवाया और अपनी बेटी के बड़ी आई तो तुम्हारा दिल तड़प रहा है। मेरे पिताजी जब इस दुनिया से चले गए तो माँ ने मुझे भी यही कहा कि अब तुम लोगों के घर में काम करना शुरू कर दो। मुझे एक बहुत अच्छी औरत के घर में नौकरी मिल गई। मैं दिन रात वहीं पर रहती थी। वो औरत मेरा बहुत ख्याल करती थी। होली दिवाली पर मुझे तोहफे भी देती थी। मेरे कपड़े भी बनवा कर कर देती थी। साथ ही वह मुझे खाना भी दिया करती थी। जब भी उसके घर पर कोई आता तो मुझे देखकर पूछ, प्लेट की क्या? यह तुम्हारी कोई रिश्तेदार है? क्योंकि मैं शक्ल और सूरत की बहुत अच्छी थी, इसलिए कोई अंदाज ही नहीं लगा। पता था कि मैं उसे घर में एक मामूली सी नौकरानी हूँ। उनका एक बेटा था सोहित, जो शक्ल सूरत का तो अच्छा ही था और बहुत हैंडसम भी था और कामता भी ठीक तक था, लेकिन वह मुझे अक्सर देखता रहता। हालाँकि उसने कभी मेरे साथ कोई गलत हरकत नहीं, ना ही कोई बात की और ना ही कभी कोई गलत इशारा किया, लेकिन उसके निगाहें मुझमें पर ही रहते थे। मैंने उसके कमरे में भी जाना छोड़ दिया था। मैं खाना बना देती और मालकिन से कह देती थी कि आप खुद ही खाना इनको दे दें। मैं उससे दूर दूर रहने लगी, क्योंकि मुझे ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। लेकिन एक दिन मालकिन की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें अपने घर की दुल्हन बनाना चाहती हूँ। ये बात सुनकर मैं हैरान हो गई। फिर सोचा कि शायद बीमारी में आकर उन्होंने इस तरह की बात कर दी होगी, क्योंकि वह काफ़ी समय से बीमार भी रहती थी। उनका घर बहुत बड़ा और पुराना था। इस तरह के घर तो आजकल दिखते भी नहीं हैं और मुझे ऐसे घर बहुत ज़्यादा पसंद है। हालाँकि यह घर अब भी बहुत अच्छा लगता था। अगली सुबह जब इनकी तबीयत बेहतर हुई तो कहने लगी कि मैंने कल तुमसे एक बात कही थी। मैंने कहा, मालकिन, मैंने बुरा नहीं माना, क्योंकि आपकी तबीयत खराब थी और इसीलिए शायद आपने बीमारी की वजह से ये बात मुझे कहती हो। तो इस पर वो मुझे कहने लगी कि मैंने बीमारी में आकर बात नहीं की थी। मैं हकीकत में तुमसे अपने बेटे की शादी करवाना चाहती हूँ। तुम खुद ही सोचो, अब इस उम्र में मैं अपने बेटे सोहित के लिए कोई लड़की कैसे ढूंढूँगी और दौड़ भाग कैसे करूँगी? उसके बाद पता नहीं उसका नेचर कैसा हो, काम धाम कैसा करे मेरे घर का। मेरे बात वो घर का ख्याल रख सके या ना रख सके तो मैं वो सारे गुण हैं जो एक अच्छी लड़की में होने चाहिए। अब ना तो इस उम्र में मेरे अंदर इतनी हिम्मत है, ना ही इतनी ताकत की। मैं तुम्हारी जैसी और दूसरी लड़की ढूंढ सुकून तो मैं चाहती हूँ कि तुम खूबसूरत तो हो ही और बहुत अच्छी तरह से मेरे घर का और मेरे बेटे का और मेरा भी ख्याल रखती हो तो मैं चाहती हूँ अब इस नौकरी को हम रिश्तेदारी में बादल दें।
तुम्हारे हाथ का खाना सोहित को बहुत पसंद आता है। हालांकि मुझे यह भी पता है कि सोहित को कोई और लड़की पसंद नहीं है। अगर उसे कोई लड़की पसंद होती तो बेशक मैं इस लड़की से उसकी शादी छपाती, और इसीलिए मैंने फैसला कर लिया है कि मैं अपने बेटे सोहित की शादी तुमसे ही करवाऊंगी। तुम अपने माँ बाप को मेरे घर भेज दो। जब मैंने यह बात घर आकर अपनी माँ को बताई तो मेरी माँ ने मुझे बहुत बातें सुने। उन्होंने कहा कि तूने ही कोई चक्कर चलाया होगा, उसके बेटे को अपने हुसैन के दाल में फंसा लिया होगा, जबकि मेरे दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था, क्योंकि मैं अपने खानदान की सबसे खूबसूरत लड़की थी, इसीलिए खानदान के जितने भी लड़के थे सबके रिश्ते मेरे लिए आ चुके थे। लेकिन खूबसूरत होता है तो नज़ाकत ही जाती है, इसीलिए मेरे अंदर भी थोड़ी नज़ाकत थी और मैंने सारे रिश्तों को ठुकरा दिया था। इसीलिए अब मैं यह सोच रही थी कि जब सारे ठुकरा हुए रिश्तेदारों को यह पता चलेगा कि मैं तो एक बड़ी हवेली की बहू बन गई हूँ, तो उनके दिल पर तो सांप लौट जाएंगे। और बस अपनी ईगो में आकर मैंने कोई बात नहीं की और अपनी माँ से कहा कि मेरी शादी यहाँ पर कर दो। मेरी शादी भी हो गई। मेरे पति की नाइट लग गई, क्योंकि वह एक बड़े हॉस्पिटल में डॉक्टर थे और अब उनकी नाइट ड्यूटी के दिन शुरू हो गए थे। मैं तो अपने मालकिन की हमेशा बहुत ज़्यादा इज्जत करती थी और अब जब उन्होंने मुझे इस घर की बहू का दर्ज दे दिया था तो यह तो मेरे लिए किसी एहसान से कम नहीं था। मैं उनके पैरों की मिट्टी उठाकर अपने माथे पर लगा लेती थी। मैं उनकी हर बात मानती थी, दिन रात उनका बहुत ख्याल रखती थी। अपने पति से ज़्यादा मैं उनके खाने पीने का ख्याल रखती थी। अपने पति को तो खाना मैं बाद में देती, पहले उनसे जाकर पूछती कि आपने खाना खाया कि नहीं। वह भी मेरे साथ बहुत खुश थी और कहती थी कि मेरा फैसला बिल्कुल भी गलत नहीं है। मैं भी उनको यह एहसास नहीं करवाना चाहती थी कि किसी गरीब की बेटी को घर लेकर आई थी तो मलिक बनकर मेरे सर पर ही नाचे लगी, बल्कि मैं तो उनको यह एहसास करना चाहती थी कि मैं एक अच्छे इंसान हूँ और उनके दिन रात सेवा करती थी। एक दिन रात के एक बजे का वक्त था। मेरा पति ड्यूटी पर गया हुआ था। मैं अपने कमरे में थी जब मेरी माँ ने मुझे बुलाया और कहा कि तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। मैं उनके कमरे में चली गई तो उन्होंने एक दीवार से अलमारी को हटाए तो मैंने देखा कि घर तो बहुत मजबूत और पुख्ता था, लेकिन यह दीवार कुछ कच्ची थी और इसके नीचे कुछ खुदाई हुई थी। मेरी माँ ने कहा कि तुम्हें यहाँ पर दीवार को खोदकर अंडरग्राउंड एक कोठरी बनानी होगी। दरअसल में इस काम के लिए किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकती और खुद मुझे ये काम हो नहीं सकता, इसीलिए ये काम तुम्हें खुद ही करना होगा। उनकी बात सुनकर मैं थोड़ी थोड़ी हैरान हो गई।
क्योंकि यहाँ पर गड्ढा खोदकर अंडरग्राउंड कोठरी बनाना कोई आसान काम तो नहीं था। जब उन्होंने मुझे हैरान परेशान देखा तो कहने लगी कि देखो, कोई जल्दी नहीं है, तुम ये काम आराम से कर सकती हो, चाहे रोज़ थोड़ा थोड़ा करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने अपनी सासू माँ से कोई सवाल नहीं किया, क्योंकि मुझे नहीं लगता था वो मेरे किसी सवाल का जवाब देती, और मुझमें में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं इसके आगे उनसे जिद बहस कर सुकून। मैंने बस हमेशा की तरह उनका हुक्म मान लिया, जैसे मैं हमेशा माना करती थी। फावड़ा, कुदाल, हथौड़ी सर समाज वहां पर पहले से पड़ा था। मैंने तुरंत कम शुरू कर दिया। रात के एक बजे से लेकर मैं सुबह पाँच बजे तक यही कम करती रही। कम बहुत मेहनत का था और मैं पसीने से भीगी जाती थी। अभी मैं काम में ही लगी हुई थी कि मेरे सास बाहर से आई। मुझे पता ही नहीं कि वो कहाँ से आई है। बस उनके हाथ में शरबत का एक गिलास था। एस के हाथ में ठंडा ठंडा शरबत देखकर मेरे मुंह में पानी आ गया। मेरी सास ने कहा कि आज के लिए इतना काम काफ़ी है, ये लो शरबत पियो। मैंने वह शरबत जैसे ही पिया, उसके बाद मुझे होश नहीं था कि मैं कहाँ थी। जब मेरी आंख खली तो मैं उसे कमरे में एक तरफ लेती हुई सो रही थी। मैंने सुबह उठकर सासू माँ से कहा कि मुझे पता ही नहीं चला, अब मेरी आंख लग गई। तभी वह मुझे कहने लगी कि नहीं, कोई बात नहीं, मेहनत का काम करोगी तो नींद तो आएगी ही, और वैसे भी आज के लिए इतना कम काफ़ी है। उनकी बात सुनकर मैं बाहर जाने लगी। तभी उन्होंने मुझे बुलाया और पूछा कि कहाँ जा रही हो। मैंने कहा कि घर का काम करने। उन्होंने कहा कि आज से तुम्हें घर का कोई भी काम करने की कोई ज़रूर नहीं, क्योंकि तुम इस घर की बहू हो, कोई नौकरानी नहीं। घर के काम करने के लिए मैंने एक लड़की रखी है जो आज नौ बजे आ जाएगी। तुम अपने कमरे में जाकर आराम से सो जाओ। मेरी सास ने मेरे हाथ पर कुछ पैसे भी रखे। मैंने कहा कि जब मैं नौकरानी नहीं हूँ तो आप मुझे यह पैसे किस बात के लिए दे रही हैं? तो इस पर वह कहने लगी कि बेटा, यह पैसे मैं अपनी उसे बेटी को दे रही हूँ जो मेरी मदद कर रही है और मुश्किल वक्त में मेरा साथ दे रही है। लेकिन मेरी बच्ची ये बात किसी को ना बताना, यहाँ तक कि अपने पति निहाल को भी नहीं। मेरी सांस मेरा इतना निकाल कर रही थी। वह चाहती तो मुझे सारे घर का कम करवाती, लेकिन मेरे आराम के लिए उन्होंने नौकर रख लिया, जबकि मैं खुद एक नौकरानी थी और आज कोई और मेरे लिए कम करने वाली लग गई थी। इससे बड़ी और क्या बात होती। मैंने उनको कहा कि मुझे पैसे नहीं चाहिए माँ, और ये बात मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी। लेकिन मेरी एस ने वो पैसे दे दिए और कहा, इससे अपने लिए जो तुम्हारा दिल करे तुम वो खरीद लेना, कपड़े जूते खाने पीने की चीज़ है, और अपनी माँ को भी शॉपिंग करवा देना, वह भी खुश हो जाएगी। मेरी एस किस कादिर की अच्छी इंसान थी। मेरे दिल में उनके इज्जत दिन बाद दिन बढ़नी जा रही थी। पैसे लेकर मैं कमरे में आ गई। पैसे गिने तो बीस हजार से ज़्यादा थे।
इतनी तो मेरी तनख्वाह भी कभी नहीं थी। इसके बाद मैं आराम से दोबारा सो गई और मुझे बहुत अच्छी नींद आई। मेरा पति दोपहर में आ जाता था और मैंने उसको ये बात नहीं बताई, लेकिन उसने नोट कर लिया कि मैं काफ़ी थकी थकी लग रही हूँ। मैंने कहा कि बस ऐसे ही मैं तो आराम करके तक गई हूँ, क्योंकि माँ ने मेरे लिए घर में नौकरानी रखी है। टाइम इस घर में कैसे गुजरेगा? मेरे पति ने कहा कि इस घर में जल्दी ही छोटे मेहमान आ जाएंगे तो फिर तुम्हारा वक्त अच्छे से गुजर जाएगा। लेकिन मुझे माँ की बात याद आ गई। उन्होंने कहा था कि मुझे कोठरी बनानी है और ये बनाना कोई आसान काम नहीं था और दो तीन हफ्ते का कम भी नहीं था। इसमें तो बहुत वक्त लग रहा था और मेरा पति ये चाहता था कि मैं माँ बन जाऊं, तो फिर मैं कम कैसे कर सकती थी। इसीलिए मैं बहुत परेशान हो गई। दोस्तों, अगर आप नए हो तो वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर।